कुर्बा के उर्गा थाना चेत्र में तीन दिन पहले नशे में धूत पती ने पत्नी की पिटाई कर दी थी घटना के तिसरे दिन महिला की संदिग्ध परिश्दितियों में मौत हो गई मामले में पती पुलिस को मौत के बीना सूचना दिये अंतिम संसकार के तैयारी में जूटा हुआ था संदिग्ध मौत की खबर मिलते ही पुलिस ने हत्या के संदेह पर शोग को पीम के लिए भिजवाया वही मकान को सिल कर विवेशना शुरू कर दी है उर्गाथाना छेतर के ग्राम साजा पानी निवासी सत्रुघन चौहान की शादी दस सल पहले पुषपा चौहान से हुई थी पिछले चार दिसंबर को शराप के नशे में धूत सत्रुघन ने पुषपा की बहरहमी से पिटाई कर दी थी जिसके कारण महिला के पेट में दर्द होने लगा था कल शाम संदिग्द परिस्थीत्यों में उसकी मौत हो गई हाला कि उसके पती शत्रुघन चौहान ने उसकी मौत पेट दर्द से होना वह सामान्य मृत्यू की बात बताते हुए अंतिम संसकार की तैयारी में लगा हुआ था इसी बीच उर्गा पुलिस को किसी ने घटना की सूचना दे दी पुलिस ने मौकर इस्थल पहुँचकर मृत्का के कमरे को सिरी कर दिया वही शव को पंचनामा कारिवाही के बाद पीम के लिए चीर घर रवाना कर दिया उर्गा पुलिस ने मायके पक्ष के लोगों को भी बयान दर्श करने बुलाया है पीम रिपोर्ट के बाद मामले में वैधानी कारिवाही की जाएगी घर वाली को बताया उन्हें तब घर में जाकर कि मैं सुना हो तो मौके में आया तो लेती थी तो मतलब मुझे तवस्था में चित पड़ी हुई थी कोई देखा हुए यह अंदेशा हुआ मार पीट कर लागा इसा शरी को देखा तो बस काम में मुहलने में धर धर घुमा प्रसा तो मेरे को यह पता चला कि मार पीट से वैसा हुआ है कर दो कि जान करें तो तरफ से अरे तपी आए वारे हैं तब मार देहंगा खोनवा बहुत निखाल गिसी से टेच कही से तहां पहली ना पापा लड़ी होई पापा उम्मा अम्मा बहुत जोर से मारी इस अमोडी पोडी मारी फिर एक चूडी में चूडी इक लगा यहां प देटिया में सीर को भी ठेशा फिर चुंदिया चुंदिया के मारा जापड़ भी मारा बहुत खून निकल रहा था मैंने पोच्छा भी फिर कल साम को डाक्टर के पास से लाते समय आधे रस्ते में ही खत्म हुद फिलहाल पुलिस यह मान रही है कि मार्पिट से ही महला की मा वज़ा है कि पती सत्रुघन को पुलिस निगरानी में रखा गया है बताया जा रहा है विवात की वज़ह सबजी में नमक कम होने से पती ने पत्नी की बहरहमी से पिटाई कर दी थी मिडिया 4 सपोर्ट के लिए इश्वर राठय के साथ पूजा साहू की रिपोर्ट